कि यहां पर हम लगाएंगे और जो नेम प्लेट कैसी दिखेगी कैसी है क्या डिजाइन है वो मैं आपको वीडियो में शेयर करोंगी हाइज मेरे न्यू घर का डेकोर हो रहा है अपुर यहां पर बहुत मेहनत कर रही है और हम क्योंके नौवारी साड़ी पहनने वाले थे मैं अपुर्वा को नौवारे साड़ी ड्रेप कर रही हूँ मॉनिंग है और हमारा यह ब्रेक्वस्ट है आज ममा ने यमी यमी सा उपमा बनाया था जो बहुत टेस्टी था और यह करके हम जाएंगे डेकोर करने पूजा के लिए अपुर्वा बना रही है गुलाब जाम होममेड गुलाब जाम है वो बहुत ही एक्सपर्ट है इसमें तो उसने गिट्स का पैकेट लाया था और अब उसने उसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है और उसके वो छोटे-छोटे से बॉल्स बना रही है यह ब उसे अच्छे से प्रेस करना है और गौल बनाते हुऊ है उसे घी में एके करके फ्राइं कर रहे है हलके हाँ और जब तक वह गोल्डेन ब्राउनी हो जाते हम उनको प्राय करना होता है । यहां पर अपुर्वा ने अच्छे से इनको फ्राय कर लिया आप देख सकते हो और मीठे जो शक्तर की चाचनी हमने बना रखी है उसमें हमने इलाइची डाल दी है और उसमें यह गुलाब जाम जो है सोक करने के लिए हम डाल रहे हैं और आप देख सकते हो एकदम मार्केट क तरह यह गुलाब जाम लग रहे हैं बड़े सॉफ्ट और टेस्टी से यह गुलाब जाम अपुराने बनाए हैं दोस्ते पूरा विलोग मेरे सिस्टर का ही होने वाला है क्योंकि वह बहुत ही ज्यादा टालेंटेड लड़की है और अभी गुलाब जाम बनाने के बाद इत तीन læंघ ईयादा है सुपर मेन लोगों की विहान कैसा है तुम्हेरा सुपर मेन का यह अच्छा है अच्छा है बता क्यांट प्ली शाइब टू मैं चैनल पो लो आन माशी का चैनल को सप्ड़़ेंच ही बाश्राइब टूम टोर बाशी को मिल ला एक है आपूर्वा और में नए घर में आये हैं ताकि हम कुछ डेकॉर कर सकें अब आपूर्वा जो है वो रंगोली इकलरी वह मैं एक्वक्नम अवै क्सपर्ट अर्टिस्ट है गर की तो अभी वह रंगोली इकलरी इस कॉछर्ण में और इस तरह से नहीं पेबेट फूलों का डेकोरेशन गया है, यह अभी ठोड़ी सी हमने कल के पूजा की साम, कनेश पूजा की जो विदी होती है, उसका सामान रखा है, बाकि बहुत सारा सामानाना बाकी है और हम भस थोड़ा हल्का सा डेकोरेशन किया है, जादा कुछ हमने किया नहीं है अभी युए हमें उसमें कोई कीले विले नहीं लगाने थे तो बस इस तरफ एक ऐसे हैं है फ्रेंस तो अभी ये फाइनल टच इस रंगोली के हैं और आप पुर्वा ने देखिए किती सुन्दर रंगोली बनाई है बस दुआ किजिए कि यहां पर क्योंकि और में बहुत हवा आ रही है सो कल तक सुबह तक यह रंगोली अच्छे से रहे बस वही है बड़ी इतना सुन्दर उसने शेडिंग किया है लाइट ग्रीन डाग्रीन ब्यूटिफुल सच में हमारे खांदान की है सबसे टालेंटेड नड़की है तो बहुत ही जादा सुन्दर उसने देखे किस तरह से निकाल रही है यह दर्वाजे का डेकोरेशन हमने कर लिया है अभी बस यहां पे और एक गेंदे की और आम के पतों के जो बंदर वारे और एक लगाऊंगे मैं बस फिर हो चुका और यहां पे नेम प्लेड भी बन चुकी है और लग चुकी है इसका अभी कुछ डेकोरेशन हम सोच रहे हैं तो यह शयाद हम कल करेंगे इस डेकोरेशन को अभी हम इस न्यू हाँस में आया है जिसका नाम में मैंने अम्रुता विला रखा है और अपुर्वा जो है वर अगुली बना रही है और जो हमने बंदर्वार हमारे परिमल सुभिन द मैंने रंगोली में लिया है तो इतने ब्यूटिफुली माच हो रहा है यह भी मल्टी कलर है और रंगोली भी बहुत ही अच्छी तरह से उसे सजाई है हापे धर के फ्रेंट में ज護ओग्दी में आच ओूदि में मुंगद्य नाच जिए कोरहे हैं हापे खौ dolग जिया जिए हापे अच्छी करने आदर्प्ड़। happy birthday thank you happy birthday to you God bless you आम की पुरी हो जाए आम बिजनेस में ही गाइस है घाइस आइ he is Mr.Neerog Mehta मेरे brother-in-law है और यह बहुत बड़े businessman है मुम्बए में and his owner है सब्सक्राइब के और वो खास जो हमारे घर की पूजा होने वाले उसके लिए आए तैंक यू निरव आप आए हो मुझे इतना अच्छा लग रहा है पूजा के लिए और मुझे पता आप बहुत बिजी हो फिर भी आप इतना ट्रावल करके आए हो को चैको आपको कैसे लग रहा है और मुझे इंगान मेल बात मिल रहे न है लिए और हैसले सा इंग के लिए आप हो कि कि अदे एक नहीं है उप चलिए लिए आप अगुश्य कर रहे है हम आप फंक्स्यन में नहीं बहुत तिन बाद आ कुछ कर रहे हैं ऑन moments कुछ कर रहे हैं हैं हुशी का खुशी का अउसर बोल गशा है और अता है तभी अम फूल एंजोए करें हैं येस ये एक यहां अगा दोलो यह सारा तो आप देखेंगे का यह सारा कल जो हमें सामान ले जाना है पुजा का सामना है इधर सब पते हैं, खूल पील है सब अधर प्रिपरेशन कल की है और यह हम कल ले जाए है तोड़ा पूरेशन भी किया है खाने पीने का सब ऐसे स्टाइब तो बहुत मस्त हो जाने वाल है मेरे बेटी का पेड़ा के रो रहा है तो बहुत एक्साइब हूँ, और भी जादा पुछ हुए है तो गईस, नेक्स देए पूजा थी और पूजा में हमने क्या क्या किया वो में नेक्स वीलॉग में आपको बताऊंगी अगर ये वीलॉग आपको पसंद आये तो जरूर में चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा साथी बेल आइकन होगा उससे भी जरूर दबाइएगा ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले Thank you for watching Amruta Amruta Official. I will see you next time. Bye!